हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। Friend, UPSSSC Tubewell Operator 2018 के ऑल ट्रेड Technical MCQ का पार्ट टू है। फ्रेंड, पार्ट वन का वीडियो भी मैंने कल रात में ही अपलोड किया था और जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप यूथ कंपटीशन टाइम्स की जो प्रैक्टिस वर्कबुक के बारे में मैंने बताया था वीडियो में, उस प्रैक्टि-, उस बुक से प्रैक्टिस सेट आप चाहते हैं कि हम करवाएं अपने यूट्यूब चैनल पे और आपको पीडीएफ प्रोवाइड करें, तो आपसे बताया था कि हम 200 लाइक का एम रखा था मैंने कल रात में, कल रात में ही वीडियो अपलोड की है और कहा था कि अगर 200 लाइक आ गए तो मैं कल एक ही या दो, एक ही दिन में, एक ही दो दिन में आपको मैं उस बुक से प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर दूंगा ओरिजिनल बुक से और पीडीएफ भी प्रोवाइड करूंगा। लेकिन फ्रेंड्स, अभी रात में अपलोड किया था इसलिए ज़्यादा बच्चों ने उस वीडियो को नहीं देखा है, तो प्लीज़ अगर वीडियो को न देखा हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों पे मिल जाएगा, आपको वहाँ से जाके देखिए वीडियो। आप अच्छे क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया टेक्निकल पार्ट वन में और वहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन भी दिया था जिसका आंसर भी आपको वीडियो कमेंट में देना है और लाइक ज़रूर कीजिए अगर आप प्रैक्टिस सेट पर बुक का पीडीएफ फाइल और चाहते हैं कि हम अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाएं उसका, तो प्लीज़ उस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए कि क्या चाहते हैं आप। तो फ्रेंड जाइए उस वीडियो को देखिए और चलते हैं जो मैंने सीरीज़ स्टार्ट की थी Technical MCQ के लिए, उसका पार्ट टू स्टार्ट करते हैं। तो आज का Topic जो है टेक्निकल, जो आपने पी-, अ, सिलेबस देखा होगा, उसको डाउनलोड किया होगा, तो उसमें ट्रेड का जो क्वेश्चन था उसमें से एक क्वेश्चन है सुरक्षा सावधानियां एवं प्राथमिक उपचार, यानी आधारभूत सुरक्षा संबंधित प्रश्न के एक वहाँ पे ऑप्शन है वैकल्पिक प्रश्न का। तो उस Topic पे आज मैं कुछ क्वेश्चन लेके आया हूँ। बहुत से बच्चे कह रहे थे सर इस Topic पे वीडियो बनाइए। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, सर्वप्रथम स्थिर विद्युत की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? यहाँ पर उत्तर है सर्वप्रथम स्थिर विद्युत की खोज थेल्स नामक वैज्ञानिक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा प्रश्न नंबर दो, चल विद्युत की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? उत्तर है चल विद्युत की खोज वोल्टा नामक वैज्ञानिक ने की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, किसी चालक में इलेक्ट्रॉन प्रवाह को क्या कहते हैं? तो वह किसी चालक में इलेक्ट्रॉन प्रवाह को विद्युत कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा चार नंबर, एक सेकंड समय में कितने इलेक्ट्रॉन का बहाव होता है? यहाँ पर उत्तर है इसका, एक सेकंड समय में six point two eight into ten power होता है, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन का बहाव होता है।
नेक्स्ट है हमारा पांचवा क्वेश्चन, विद्युतिकी कार्य विद्युत कार्य किस प्रकार के व्यक्तियों व्यक्ति को सौंपना चाहिए? उत्तर है वैद्युतिकी कार्य लाइसेंसधारी ठेकेदार व्यक्ति को सौंपना चाहिए। यहाँ पर शायद टाइपिंग मिस्टेक हो गई है फ्रेंड, सौंपना चाहिए होगा, पी पा की जगह पे फा लिख गया है तो उसको इग्नोर कीजिएगा। I hope समझ जाएंगे आप क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इसीलिए पढ़ने में भी दिक्कत आ रही थी मुझे, अभी समझ में आया कि वो सौंपना है जब मैंने उत्तर पढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर छः, प्रयोगशाला में वैद्युत वैद्युतिकी कार्य करते समय सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? तो उत्तर है प्रयोगशाला में वैद्युतिक कार्य करते समय सर्वप्रथम मेन स्विच को बंद कर देना चाहिए। सातवां नंबर क्वेश्चन हमारा, विद्युत कार्य के द्वारा कितने सुरक्षा चिन्हों का अनुपालन करना पड़ता है? तो इसका उत्तर है विद्युत कार्य के लिए चार सुरक्षा चिन्हों का अनुपालन करना पड़ता है। वह पहला है सूचनात्मक, दूसरा है निषेधात्मक, तीसरा है सचेतक, चौथा है सकारात्मक। इन चार बातों का ध्यान रखना चाहिए विद्युत कार्य करते समय। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ हमारा, किस चिन्ह से आगंतुक खतरों के द्वारा जानकारी प्रदान करते हैं? तो उत्तर है सचेतक चिन्ह के द्वारा आगंतुक खतरों की जानकारी प्रदान की जाती है। यानी सचेतक मतलब जो इंडिकेटर होता है अलर्ट करने वाला, उसी चिन्ह के द्वारा आगंतुक का अर्थ है आने वाले खतरे का जानकारी प्राप्त प्रदान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ नंबर, किसी कार्य को न करने का संकेत देने वाला चिन्ह कौन सा है? तो उत्तर है निषेधात्मक चिन्ह किसी कार्य को न करने को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां नंबर क्वेश्चन हमारा, मानव शरीर को कितने वोल्ट से अधिक वोल्ट आने पर झटका लगता है? उत्तर है मानव शरीर को 90 वोल्ट से अधिक वोल्ट आने पर झटका लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर, वैद्युतिक प्रयोगशालाओं में हेलमेट, चश्मा, हाथ दस्ताने आदि पहनने के लिए किस चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है? उत्तर है सकारात्मक चिन्ह से।
क्वेश्चन नंबर बारह है हमारा, प्रयोगशाला में ध्रुम धूम्रपान न करने का संकेत कौन सा है? उत्तर है नकारात्मक चिन्ह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा प्रश्नोत्तर नंबर तेरह, विद्युत धारा की चाल कितनी होती है? उत्तर है थ्री इंटू टेन के power eight metre per second. Next है चौदह नंबर क्वेश्चन हमारा, विद्युत संपर्क में आए व्यक्ति को हॉस्पिटल ले जाने से पहले कौन सी क्रिया की जाती है? उत्तर है प्राथमिक उपचार। पहले उसकी प्राथमिक उपचार की जाती है, उसके बाद में उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पंद्रह नंबर, प्राथमिक उपचार की वह विधि कौन सी है जिसमें पीड़ित को पीठ के बल लिटाया जाता है? उत्तर है स्लेवेस्टर विधि में। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर हमारा, वह विधि कौन सी है जिसमें व्यक्ति को पेट के बल लिटाया जाता है? सैफर विधि में व्यक्ति को पेट के बल लिटाया जाता है। नेक्स्ट है सत्रह नंबर क्वेश्चन हमारा, सूत, रेशम, कपड़ा, जूट आदि में लगी आग किस श्रेणी की आग होती है? उत्तर है ए श्रेणी की आग होती है वो। नेक्स्ट अट्ठारह नंबर क्वेश्चन हमारा, पेट्रोल डील आदि यानी पेट्रोल डीजल आदि में लगी आग किस श्रेणी की आग होती है? उत्तर है बी श्रेणी की आग होती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा प्रश्न उत्तर नंबर उन्नीस, एलपीजी गैस व अन्य पदार्थों में लगी आग किस श्रेणी की आग होती है? उत्तर है सी श्रेणी की आग होती है। उन्नीस, सॉरी उन्नीस हो गया ना, हाँ बीस नंबर क्वेश्चन हमारा, विद्युत सर्किट तारों आदि में लगी आग किस श्रेणी की आग होती है? तो डी श्रेणी की आग होती है। ये ट्रेड के लिए, हर ट्रेड के लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, रखते हैं, टेक्निकल क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये आपके सिलेबस में मेंशन है, ये टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पर, सुरक्षा सावधानियाँ प्राथमिक उपचार, ये आपके सिलेबस में मेंशन है ऑलरेडी, आप देख सकते हैं ऑफिशियल सिलेबस में। प्रश्न उत्तर नंबर इक्कीस है, ए व बी श्रेणी की आग को बुझाने के लिए कौन सी अग्निशमक यंत्र काम में लिए जाते हैं? उत्तर है जल युक्त व झाग युक्त यंत्र। नेक्स्ट है हमारा बाईस नंबर क्वेश्चन, गैसीय पदार्थ में लगी आग को किस अग्निशमक यंत्र से बुझाया जाता है? उत्तर है शुष्क चूर्ण वाले यंत्र से।
नेक्स्ट हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन, विद्युत तारों में लगी आग को किस अग्निशमक यंत्र के द्वारा बुझाया जाता है? उत्तर है सी ओ टू व रेत से भरी बाल्टियों से। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे कुछ तेईस प्रश्न में डिस्कस किए सुरक्षा सावधानियों और प्राथमिक उपचार के टॉपिक पर। फ्रेंड्स ऐसे ही ट्रेड के जो सिलेबस आपका है, ट्रेड के क्वेश्चन जो टेक्निकल आने वाले हैं, उसमें जो जो टॉपिक मेंशन है हर टॉपिक में ऐसे हम वीडियो लाते रहेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब इस तेईस क्वेश्चन में दो से तीन क्वेश्चन तो आपको जरूर प्रश्न पत्र में देखने को मिलेगा इस टॉपिक पे, क्योंकि अगर जितना भी टॉपिक सिलेबस में मेंशन है, ऑफिशियल सिलेबस की बात कर रहा हूँ जो वेबसाइट पे अपलोड की गई थी, उसमें जो जो टॉपिक मेंशन है उन सारे टॉपिक से क्वेश्चन आने ही आने हैं, चाहे एक ही क्वेश्चन आए। तो इसलिए सारे टॉपिक cover करने आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये ना सोचिए ये टॉपिक बेकार है या ये, ये वीडियो ना देखें हम, पूरा एंड तक वीडियो देखा कीजिए, सारे क्वेश्चन पढ़िए। वन लाइनर क्वेश्चन है, कोई ऑप्शन नहीं है कि चार ऑप्शन पढ़े और बोर हो उसके बाद में ऑप्शन, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़ता हूँ, उत्तर आपको बता देता हूँ। तो इसलिए एक बार एग्जाम से पहले ये सारे टॉपिक्स cover कर लें, उसके बाद ही एग्जाम देने जाएँ, अन्यथा आपके बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ छूट जाएंगे ट्रेड से रिलेटेड। ऐसे ही और कौन-कौन से टॉपिक पे आपका, आपको क्वेश्चन चाहिए हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर आप ओरिजिनल प्रैक्टिस बुक से जो प्रैक्टिस सेट चाहते हैं कि हम प्रैक्टिस सेट करवाएं, पीडीएफ प्रोवाइड करें, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि, कि आपके कौन-कौन से टॉपिक पे आपको चाहिए। और आप यूथ कंपटीशन की बुक की जो मैंने वीडियो बनाई थी उसको ना देखो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके देख सकते हैं। अगर आप चाहते हो उस बुक से मैं प्रैक्टिस सेट कराऊं तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पे लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। हम जल्द से जल्द उस बुक से प्रैक्टिस सेट स्टार्ट कर देंगे और पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने, अ, पार्ट वन ना देखा हो टेक्निकल का तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख सकते हैं आप। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए इन वीडियो को ताकि हम जल्द से जल्द आपको ओरिजिनल प्रैक्टिस स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपका cover करा दे सिलेबस। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।